गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आप सभी का वेलकम करता हूँ ऊर्जा संरक्षण के इस ई लेक्चर में। आज हम बात करने जा रहे हैं जो आपका ऊर्जा संरक्षण या energy conservation का जो पहला चैप्टर है वो है basics of energy, यानी कि ऊर्जा की कुछ मूलभूत बातें। तो इसमें कुछ हम बेसिक टर्म्स जो होते हैं एनर्जी के या ऊर्जा के, उसके बारे में बात करेंगे। इसके साथ साथ ऊर्जा के प्रकार जिनके बारे में हम बात करते हैं वो प्रमुख प्रकार कौन-कौन से होते हैं उसका पूरा हम कॉन्सेप्ट समझेंगे। तो आइए हम चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ऊर्जा की, कि ये ऊर्जा आखिर होती क्या है। तो बचपन से ही आप पढ़ रहे हैं कक्षाओं में कि कार्य करने की क्षमता को ऊर्जा कहते हैं। तो कार्य करने की क्षमता को तो हम ऊर्जा कहते हैं। तो ये आखिर ऊर्जा संरक्षण जो हम विषय पढ़ रहे हैं वो क्या है या ऊर्जा संरक्षण से मतलब क्या है। तो ऊर्जा संरक्षण, तो इसमें शब्द में आप जरूर जाइए, एक तो ऊर्जा लिखा है और उसमें लिखा है संरक्षण यानी कंजर्वेशन, यानी कि ऊर्जा को हम कैसे बचा सकते हैं या बचत कर सकते हैं, सीधा उसका संबंध ऊर्जा संरक्षण से है। तो इसका अगर हम अच्छे से इसको देखें तो ऊर्जा के विभिन्न स्रोतों की जानकारी व ऊर्जा के फालतू खपत को रोकना तथा ऊर्जा का सही दिशा में प्रयोग करना ही ऊर्जा संरक्षण कहलाता है। तो ऊर्जा संरक्षण क्या है? एक तो ऊर्जा के जो विभिन्न स्रोत हैं उनकी हम जानकारी रखें और ऊर्जा के फालतू खपत जो हो रही है या ऊर्जा बेकार हो रही है उसको रोकें तथा ऊर्जा का सही दिशा में प्रयोग करें तो हम कहेंगे कि हम ऊर्जा को संरक्षित कर रहे हैं। तो ऊर्जा के विभिन्न स्रोतों की जानकारी व ऊर्जा के फालतू खपत को रोकना तथा ऊर्जा का सही दिशा में प्रयोग करना ही ऊर्जा संरक्षण कहलाता है। दूसरे शब्दों में अगर हम बात करें तो किसी कार्य को करने के लिए आपको पता है कि कार्य करने में ऊर्जा लगती है, तो किसी कार्य को करने के लिए ऐसी विधि या प्रक्रम का पालन करना जिससे वह कार्य पूरा होने में कम ऊर्जा लगे, तो इसे हम ऊर्जा संरक्षण करना कहते हैं। तो आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा कि ऊर्जा संरक्षण आखिर क्या होता है। तो हम यदि कोई ऐसी विधि या ऐसा प्रक्रम हम बनाएं या उसका पालन करें जिससे कि उस कार्य को करने में कम ऊर्जा खर्च हो या कम ऊर्जा लगे, तो हम उसे कहेंगे कि हम ऊर्जा को संरक्षित कर रहे हैं या हम ऊर्जा संरक्षण कर रहे हैं। आइए अब एक उदाहरण देख लेते हैं ऊर्जा संरक्षण का। एक उदाहरण मान लीजिए कि यदि आप मोटरसाइकिल से कहीं आते जाते हैं, ठीक है, तो यदि एक दिन के लिए आप मोटरसाइकिल से न जा करके आप साइकिल का उपयोग करें तो जो मोटरसाइकिल में ईंधन लगता है या आप कहिए पेट्रोल लगता है, तो उससे उस पेट्रोल या ईंधन की बचत होगी। तो आप उसको कह सकते हैं कि आपने उस ऊर्जा का उपयोग ना कर उसका क्या किया, संरक्षण किया। तो इस तरह से आपने क्या किया, ऊर्जा संरक्षण किया, क्योंकि आपने ऐसी विधि या आपने ऐसे तरीके को अपनाया जिससे कि ऊर्जा की बचत हो सकती थी। तो ये उदाहरण जरूर लिखिएगा और यदि परीक्षा में आता है या कोई आपसे पूछता है तो उसको आपको जरूर बता देना है। अब हम बात कर लेते हैं कि ऊर्जा संरक्षण आखिर हम डेली घर में, जैसे घरों में दैनिक प्रतिदिन अपनी दैनिक जीवन में हम देखते हैं, घरों में हो, चाहे हम स्कूल में हो या फिर पॉलिटेक्निक में हो या इंजीनियरिंग कॉलेज में हो, तो हम ऊर्जा का संरक्षण आखिर कैसे कर सकते हैं, कुछ उदाहरण देखते हैं। जैसे घरों में हमारा बल्ब जल रहा हो तो हम जब उपयोग ना हो, पर्याप्त रोशनी हो, तो उस बल्ब को हम बुझा दें, तो हमने क्या किया, ऊर्जा संरक्षण किया। ट्यूबलाइट हो गया, बल्ब हो गए, जो अन्य उपकरण है इस तरीके से जो कि विद्युत से चलते हैं, उन पर जमी हुई धूल को नियमित रूप से साफ करते रहें। आपको पता है बल्ब जब लगा है उसके ऊपर धूल और अन्य चीज़ें लग जाएंगी तो वो रोशनी जितनी देना चाहिए, प्रकाश जितना मिलना चाहिए उतना नहीं मिल पाएगा। तो उसको ज़रूर हमको साफ़ सुथरा रखना चाहिए, उसको क्लीन करते रहना चाहिए। हमेशा आईएसआई मोहर वाले बिजली उपकरणों और साधनों का प्रयोग हमको करना चाहिए। यदि आईएसआई की मोहर लगी होगी उसमें तो इसका मतलब है कि वो बिजली उपकरण पूरी तरह से वेरीफाइड है और वो कम ऊर्जा खपत करता है और वो सुरक्षित भी है उपयोग के लिए। इसलिए हमेशा हमको आईएसआई मोहर लगे बिजली उपकरणों और साधनों का प्रयोग करना चाहिए। अब जैसे अपनी ट्यूबलाइट और बल्बों को ऐसी जगह लगाएं जहां प्रकाश आने में दिक्कत ना हो। मतलब कमरे में जो भी आपकी व्यवस्था है तो ट्यूबलाइट या जो बल्ब है आपका जो आप यूज़ कर रहे हैं, एलईडी बल्ब या जो भी आप बल्ब यूज़ कर रहे हैं, तो ऐसी जगह पर लगाइए कि जहां से पूरे कमरे में पर्याप्त मात्रा में रोशनी हो रही हो। अगला है ऊर्जा बचाने के लिए एलईडी बल्ब का प्रयोग करें। आपको पता है कि आज के समय में एलईडी बल्ब आ रहे हैं, तो जो रोशनी 100 वाट का बल्ब दिया करता था पुराने समय में फिलामेंट वाला, वही एलईडी बल्ब आज के समय में 9 वाट 12 वाट में आप देखिए कितनी अच्छी रोशनी देता है, पूरे कमरे को रोशनी से भर देता है। तो आप सोचिए कहाँ 100 वाट का जो ऊर्जा खपत करेगा और कहाँ 9 वाट या 12 वाट का आपका जो एलईडी बल्ब है वो ऊर्जा खपत करेगा। दोनों में आप अंतर देखिए और दोनों का जो प्रकाश की व्यवस्था है वो देखिए कि कितने किसमें कितना अच्छा प्रकाश मिल रहा है। तो निश्चित तौर पर एलईडी का जो प्रकाश है वो बहुत ही अच्छा होता है, पर्याप्त मात्रा में रोशनी देता है और कम बिजली की खपत करता है। तो हम कह सकते हैं कि एलईडी बल्ब का प्रयोग करके हम ऊर्जा की बचत कर रहे हैं। अब ये एक बहुत ही पुरानी भारतीय कहावत है जो हमेशा से आप सुनते आए हों, शायद आपने ना सुना हो, कि ये जो पृथ्वी है, जल और वायु, ये हमारे माता पिता से प्राप्त हमारे लिए एक उपहार नहीं है, बल्कि हमारे बच्चों के लिए कर्ज है। इसलिए हमें ऊर्जा संरक्षण को एक आदत बनाने की आवश्यकता है। आप ये पृथ्वी, जल और वायु ये हैं, ये कोई हमको उपहार में नहीं मिले हैं या हम आप ये समझें कि ये तो हमारे पूर्वजों ने हमको दे दिया है, ये बल्कि हमारे आने वाली पीढ़ी, जो हमारे आने वाले बच्चे हैं, वो उनके लिए एक कर्ज है। तो हमें इस ऊर्जा को संरक्षित करना है, उसको बचाना है और उसको बचाने और संरक्षित करने का तरीका है कि हम उसको अपनी आदत बना लें, तभी हम ऊर्जा संरक्षण कर पाएंगे। तो ये था बच्चों आज का ये कॉन्सेप्ट। ऊर्जा आपने समझा, ऊर्जा संरक्षण आपने समझा। अब नेक्स्ट हम जानेंगे कि ऊर्जा कौन-कौन से प्रकार हैं जिनके बारे में हम जनरली सुनते हैं, उनका हम कॉन्सेप्ट समझेंगे। एक चीज़ मैं आपको और बच्चों बता देता हूँ कि ये जो लेक्चर्स में ले रहा हूँ जो भी energy conservation ऊर्जा संरक्षण के, तो मैं ऐसा सोचता हूँ कि यदि हम इनको छोटे-छोटे भागों में डिवाइड कर दें तो स्टूडेंट्स तक ज़्यादा आसानी होगी पहुँचाने में और स्टूडेंट्स उसको बहुत अच्छे से देख पाएंगे और समझ पाएंगे। क्योंकि बड़े लेक्चर बनाने से मान लीजिए मैं एक घंटे का रिकॉर्ड करके आपको दिखाऊं तो हो सकता है स्टूडेंट उसको स्किप करें और उसको पढ़ाई में मन ना लगे। तो छोटे-छोटे कॉन्सेप्चुअल या टॉपिक वाइज आपको जो भी टॉपिक में समस्या है, दिक्कत है, आप उस वीडियो को देख करके अपना कॉन्सेप्ट क्लियर कर सकते हैं। और जब एक वीडियो समझ आएगा, एक कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, तो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की तरफ या नेक्स्ट वीडियो की तरफ आप अपने आप जाएंगे। तो ये एक मेरा अपना सोच और तरीका है, इसलिए मैं लंबे वीडियो ना बना करके छोटे-छोटे वीडियो बनाता हूँ ताकि स्टूडेंट समय दे सके, अपने नोट्स बना सके और साथ-साथ में समझते हुए उसको पढ़ाई को कर सके। तो आज के लिए बच्चों इतना काफ़ी है। नेक्स्ट मैं अभी कंटिन्यू करता हूँ तुरंत इसके बाद एक दूसरा वीडियो जिसमें हम बात करेंगे ऊर्जा के स्रोतों की और कौन-कौन से स्रोत होते हैं, इसके बारे में मैं आपसे चर्चा करूँगा।